अस्सलामुअलैकुम, my self Faisal Shabbir. क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक हैं? आप में से बहुत से लोग जानते हैं tiktok ने कुछ अर्सा पहले अपना web version, desktop version launch किया था कुछ बेसिक फीचर्स के साथ, लेकिन वक्त के साथ साथ अब tiktok का जो वेब वर्जन है, डेस्कटॉप वर्जन, बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुका है और उसमें काफ़ी यूज़फुल फीचर्स ऐड हो चुके हैं। अगर एज ए कंटेंट क्रिएटर आप अपनी tiktok आईडी को अपने laptop, pc, मैकबुक पर वेब वर्जन में यूज़ करते हैं तो आप बड़ी आसानी के साथ अपनी आईडी को मैनेज कर सकते हैं, उसे ग्रो कर सकते हैं, अपनी वीडियोस को प्रोफेशनल तरीके से अपलोड कर सकते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप tiktok के वेब वर्जन को अच्छी तरह समझ लेते हैं, इसके फीचर्स को यूज़ करना जान लेते हैं, तो आप अपनी आईडी को, अपनी वीडियोस को बड़ी तेज़ी के साथ ग्रो भी कर सकते हैं, उन्हें वायरल कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पर और जानते हैं कि आपने tiktok के वेब वर्जन को किस तरह प्रोफेशनली यूज़ करते हुए अपने बिजनेस को ग्रो करना है, खुद को tiktok पे वायरल करना है। पहले थोड़ा बेसिक सा रिव्यू, उसके बाद चलेंगे एडवांस फीचर्स की तरफ। तो सबसे पहले TikTok डॉट कॉम पे आके आपने अपने फ़ोन नंबर या अपने ईमेल से अपनी आईडी को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन होते ही आपकी प्रोफाइल का कंप्लीट डाटा आपके सामने आ जाता है। आप फॉर you page पे चले जाएं, फॉलोइंग लिस्ट में चले जाएं या फिर tiktok को आप जैसे चाहें एक्सप्लोर कर लें। यहाँ पर आपको वो तमाम आईडीज़ मिल जाती हैं जिनको आपने फॉलो किया हुआ है, आपकी वीडियोस, आपकी फेवरेट वीडियोस और आपकी लाइक्ड वीडियोस। यहाँ पर आपको आपकी तमाम प्लेलिस्ट मिल जाती हैं, आप इनको जैसे चाहें रीऑर्डर कर सकते हैं, नई प्लेलिस्ट बनाना चाहें तो वो भी आप बना सकते हैं। और यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल को एडिट करना चाहें तो आप इजीली एडिट कर सकते हैं। ये तो थे वो तमाम नॉर्मल फीचर्स जो आपको tiktok ऐप में भी नजर आ जाते हैं। अब चलते हैं इसके एडवांस फीचर्स की तरफ। तो यहाँ से आप जिस फॉर्मेट में चाहें अपनी वीडियोज़ को अपलोड कर सकते हैं, 600 सेकंड्स तक, दो जीबी की फाइल तक और 30 मिनट तक की वीडियो को आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। एक फाइल चूज कर लेते हैं तो हमारी वीडियो अपलोड होना शुरू हो चुकी है। यहाँ पर आप अपनी वीडियो का कैप्शन दे सकते हैं, डिस्क्रिप्शन टाइप कर सकते हैं और टैग्स वगैरह दे सकते हैं। किसी को मेंशन करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। नॉर्मली tiktok पे आप 2 से 3 लाइनें लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको अलाउ किए जाते हैं 2200 करेक्टर्स। यहाँ नीचे आप अपनी मर्जी के साथ कवर इमेज चूज कर सकते हैं, जो भी आपने कवर लगाना है। इसके बाद यहाँ पर आप अपनी प्लेलिस्ट को चूज कर सकते हैं, अपनी वीडियो को अपने पब्लिक रखना है, फ्रेंड्स के लिए रखना है या प्राइवेट रखना है, वो आप चूज कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलती है कि आपने अपनी वीडियो में कमेंट्स, ड्यूट, स्टिच को अलाउ करना है या नहीं। और इसके बाद ये 3 एडवांस फीचर भी आपको देखने को मिल जाते हैं। आपने अपनी वीडियो को शेड्यूल करना है तो आप इसको शेड्यूल कर सकते हैं। आप अपनी मर्जी की डेट और टाइम चूज कर सकते हैं। आपकी वीडियो ऑटोमेटिकली उस दिन उसी टाइम पे पब्लिश हो जाएगी। ये चीज आपको मोबाइल ऐप पे देखने को नहीं मिलती, ये आपको यहीं पे देखने को मिलेगी। इसके बाद अगर आप पेड पार्टनरशिप पे वीडियो बना रहे हैं, किसी की प्रमोशन कर रहे हैं, तो उस चीज को आप मेंशन करना चाहें तो यहाँ पे इसको ऑन कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर आप अपनी वीडियो के कंटेंट के लिए कॉपीराइट चेक को भी ऑन कर सकते हैं। आपका अकाउंट बैन होने से बच जाए, आपकी वीडियो ऑटोमेटिकली रिमूव होने से बच जाए। इस ऑप्शन के जरिए आपको पहले ही मालूम हो जाता है कि आपकी वीडियो में कोई कॉपीराइट मटेरियल है या नहीं। इसके बाद आप अपनी वीडियो को पब्लिश कर सकते हैं, शेड्यूल लगा सकते हैं, जस्ट पोस्ट पे क्लिक करके या फिर शेड्यूल पे क्लिक करके। और इस पैनल में आपको एक और बड़ी जबरदस्त ऑप्शन मिलती है, वो है स्प्लिट वीडियो की। अगर आपकी वीडियो 2, 3, 4 मिनट की वीडियो है तो आप उसको स्प्लिट कर सकते हैं पार्ट्स में। ये चीज क्रिएटर्स के लिए बहुत मंद है। मैं इस ऑप्शन को अपनी लास्ट वीडियो में यूज़ कर चुका हूँ, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये मेरी तकरीबन छह मिनट की वीडियो थी, मैंने इसको पांच पार्ट में डिवाइड किया बड़ी आसानी के साथ। यहीं से जहां पर आपके एक वीडियो पर इतने व्यूज आते हैं, वहीं पर आपको इसी वीडियो के पांच, छह, सात पार्ट बना के ज्यादा व्यूज मिल जाते हैं। और इसमें परेशानी वाली कोई बात नहीं, क्योंकि tiktok खुद इस चीज को अलाउ कर रहा है। यहाँ पर आप अपनी मर्जी के मुताबिक एक, दो, तीन जितने भी पार्ट्स बनाना चाहें वो आप इजीली बना सकते हैं। इस तरीके से आप अपनी मर्जी के मुताबिक डिस्क्रिप्शन और टैग अलग अलग दे सकते हैं हर पार्ट को। इसकी टाइमिंग को डीपली सेट करने के लिए आप इसको जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं। तो ये चीज क्रिएटर्स के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल हो सकती है। इसके बाद आपके प्रोफाइल मेन्यू में आपको बहुत सी जबरदस्त और यूजफुल चीजें मिलती हैं। जैसे यहाँ पर ऑप्शन मौजूद है बिजनेस स्वीट। यहाँ पर आपको आपकी प्रोफाइल का मुकम्मल बायोडाटा, मुकम्मल एनालिटिक्स रिपोर्ट मिल जाती है। Seven days, twenty eight days, sixty days और अपनी मर्जी के मुताबिक आप चूज करना चाहें डेट रेंज वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ से इस डेटे को ऑब्जर्व करते हुए आपने अपनी वीडियोस को वायरल कैसे करना है, आप यहाँ पर आ जाएं। यहाँ इस मेन्यू से आप चूज कर लें फॉलोअर्स को। यहाँ पर आप उस कंट्री को देखें कि आपकी वीडियोस किस कंट्री में ज्यादा देखी जा रही हैं, उसी कंट्री की लैंग्वेज में वीडियोस बनाएं। आपकी ऑडियंस में ज्यादा परसेंटेज मेल की है या फीमेल की, उनके हिसाब से वीडियोस बनाएं। और आपकी ऑडियंस tiktok पे ज्यादा किस वक्त ऑनलाइन होती है, उनकी प्रेजेंस को देखते हुए अपनी वीडियोस को उसी टाइम पे पब्लिश करें। तो इस तरह इंशाल्लाह आपकी वीडियोस के वायरल होने के चांसेस और ज्यादा बढ़ जाएंगे। अपने इस मुकम्मल एनालिटिक रिपोर्ट को आप डाउनलोड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं बिजनेस के लिए। और यहाँ पर आपको वर्क स्पेस के अंदर मिलता है क्रिएटिव हब। यहाँ पर आप चूज कर सकते हैं one day, seven days, fifteen days, thirty days में कौन सी वीडियोस पे ज्यादा रीच आई, कौन सी वीडियोस वायरल हुई। यहाँ से आपको कंटेंट आइडियाज मिल जाएंगे आपकी वीडियोस के लिए। और यहाँ पर एक और एडवांस फीचर मौजूद है tiktok फॉर बिजनेस। आप tiktok पर अपने बिजनेस की, अपनी वीडियोस की, अपने चैनल की, अपने ब्रांड की किसी भी चीज की प्रमोशन करना चाहें, अपनी वीडियोस को प्रमोट करना चाहें तो वो काम आप यहाँ पे इजीली कर सकते हैं। tiktok पर आपकी कोई वीडियो वायरल होती है, कोई नहीं होती, लेकिन अगर आप अपनी किसी खास वीडियो को वायरल करना चाहें, उस पर ज्यादा व्यूज लाना चाहें, ऑडियंस लाना चाहें, तो tiktok एड मैनेजर को यूज करते हुए आप अपनी किसी भी वीडियो को खुद वायरल कर सकते हैं थोड़े से चार्जेस के साथ। रियल टाइम मॉनिटरिंग मिल जाती है आपको, सेट ऑब्जेक्टिव मिल जाता है, क्रिएटिव टूल्स मिल जाते हैं, स्मार्ट टारगेटिंग मिल जाती है। आप जिस भी तरीके से अपनी एड को रन करना चाहें आपको यहाँ पे तमाम फैसिलिटीज मिल जाती हैं। लेकिन उससे पहले आपको अपने बिजनेस को रजिस्टर करना पड़ेगा tiktok पे, वो आप यहाँ से इजीली कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको लैंग्वेज की ऑप्शन मिल जाती है। आप tiktok को जिस भी लैंग्वेज में यूज करना चाहें वो लैंग्वेज आप यहाँ से इजीली चूज कर सकते हैं। और आपको आपकी प्रोफाइल के मेन पेज पे एक ऑप्शन मिलती है क्रिएट इफेक्ट्स। यहाँ पर आपको बहुत से इफेक्ट्स टूल्स मिल जाते हैं अपनी वीडियोस में इफेक्ट्स यूज करने के लिए। यहाँ पर आपको कैटेगरीज मिल जाती हैं, आपको किस तरह के इफेक्ट्स चाहिए, इनको यूज करने से पहले आप इनको लर्न करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं, इनको मैनेज करना चाहें, डाउनलोड करना चाहें तो वो भी आप यहाँ पे इजीली कर सकते हैं। इसके बाद यहीं पर आप अपनी किसी भी वीडियो के ऊपर अपने व्यूअर के साथ बड़ी आसानी से एंगेज हो सकते हैं। आपको आपके views, shares, likes, comments, favourites हर चीज यहीं पर मिल जाती है। आपको आपकी वीडियो का लिंक भी मिल जाता है और आप बड़ी आसानी के साथ कमेंट्स का रिप्लाई कर सकते हैं यहीं बैठे बैठे। यहीं से आप अपनी इसी वीडियो की एनालिटिक रिपोर्ट भी देख सकते हैं कि आपकी इस वीडियो की ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या रही, कितने व्यूज आए, कहां से आए, कब कब आए। और यहीं से अगर आप चाहें तो अपनी वीडियो की प्राइवेसी सेटिंग भी कर सकते हैं। और यहाँ एक ही प्लेस में आपको आपके लाइक्स, कमेंट्स, तमाम नोटिफिकेशंस नजर आ जाते हैं। और आपके प्रोफाइल मेन्यू में एक और ऑप्शन भी मौजूद है keyboard shortcuts. As a creator ये शॉर्टकट्स भी आपके बहुत काम आ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप डार्क मोड यूज करना चाहें तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं, आपकी मुकम्मल थीम डार्क हो जाएगी। तो ये है tiktok का वेब वर्जन, डेस्कटॉप वर्जन।
अगर आप एज ए कंटेंट क्रिएटर थोड़ा सा टाइम लगा के सीख समझ के इसको प्रोफेशनली यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह आप इससे भरपूर फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। अगर आप tiktok पे कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसे ग्रो कर सकेंगे, ख़ुद को फेमस करना चाहते हैं, अपनी वीडियोस को वायरल करना चाहते हैं तो आप ये काम भी बड़ी आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि मुकम्मल tiktok, उसका एक एक ट्रेंड, उसकी एक एक वायरल वीडियो, आपकी आईडी की मुकम्मल रिपोर्ट, मुकम्मल एनालिटिक्स आपके सामने होती है। आपने सिर्फ एक ही काम करना है, इन तमाम चीज़ों को आपने अच्छी तरह ऑब्जर्व करना है, उसके बाद आपने अपनी अगली वीडियोस बनानी है, अपने कंटेंट को तरतीब देना है। तो अब आपने tiktok के डेस्कटॉप वर्जन को यूज़ करते हुए खुद को ग्रो कैसे करना है, इसके लिए टिप्स आपको कहाँ से मिलेंगी, वो आपको मिलेंगी इस वीडियो में। इसको देखें, इससे भी इंशाल्लाह आपको भरपूर नॉलेज हासिल होगा। तो कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो tiktok का डेस्कटॉप वर्जन, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। ज़िंदगी रही तो फिर से मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम।